होटल सोलफुल हौंटेड होटल इन राजस्थान तीन दोस्त पियूश, विकास और अमित राजस्थान के एक छोटे से गाउं छीतरी आये थे वो लोग अपने बिजनस के लिए उस गाउं में फैक्टरी डालना चाहते थे क्यूकि उस गाउं में जमीन और मज़दूर दोनों ही काफी सस्ते थे उस गाउं में अमित ने होटल सोलफुल में रुकने का बंदोबस्त किया था होटल सोलफुल एक छोटा सा होटल था कोई आलिशान पत्थर नहीं थे उसमें बस इड से बनी सफेद रंग की एक मंजीला इमारत और नीचे खाने का एक वेजडेस्ट्रॉं जिसमें भी टेबिल और दर्वाजों पर धूल लगी हुई थी जैसे वहां का चूला हफ्तों से जला ही नहीं था जैसे ही वह लोग होटल पहुचे तो उन्होंने देखा कि वहां कोई स्टाफ ही नहीं था बस वॉच्मेन के नाम पर एक भूडे से चाचा बैठे थे जो अपनी बीडी पी रहे थे प्यूश और विकास दोनों ही अमित को डाटने लगे क्योंकि होटल बुक करने की जिम्मेदारी अमित की थी और वो होटल एकदम थर्ट क्लास लग रहा था उनकी बातों को सुनते हुए वो वॉच्मेन चाचा उन तीनों के पास हसते हुए आए और उनसे पूछने लगे कि क्या वो होटल सोलफुल में ही रुखने वाले हैं उन तीनों ने सर हिला कर हां कहा और चाचा जोर से हस पड़े हसते हसते ही फिर उन्होंने चलना शुरू किया और कुछ गुनगुनाते हुए वहां से चले गए उन तीनों ने उस वाच्वन चाचा को पागल समझ कर उनकी बात पर ध्यान नहीं दिया तब ही रिसेप्शन पर एक आदमी आया छोटे कत का घनी मूचो वाला उसने उन्हें रूम की चाबी दे दी वो लोग उपर अपनी कमरे में गए अपना सारा समान रखा और कुछ देर अराम करने लगे प्यूश को अचानक प्यास लगने लगी और रूम में पानी नहीं था प्यूश पानी लेने के लिए जैसे ही रूम के बाहर निकला उसे पायल की एक चंकार सुनाई दी ऐसी अवाज जैसे कोई पायल पहने भाग रहा हो प्यूश घबरा गया उसको ये बात बेहद अजीब लगी क्योंकि उस होटल में कोई और नजर नहीं आ रहा था अब उसके फ्लोर के कोरिडोर के एंड से पायल की अवास के साथ साथ एक जवान लड़की की हसने की अवास भी आने लगी प्यूश उस अवास के पीछे जाने लगा कि तभी उसके कंधे पर किसी ने हाथ रखा और प्यूश चीख पड़ा पीछे रिसेप्शनिस्ट पानी लेकर खड़ा था प्यूश ने अपनी बौकला हट में उसे रिसेप्शनिस्ट को डाटा और पानी लेकर वापस अपने रूम में चला गया देर रात विकास रूम के बाहर होटल की बालकनी में खड़ा अपनी गर्फरेंट से बात कर रहा था उस बालकनी से हाईवे का लंबा रास्ता साफ दिखाई देता था अचानक उस रास्ते पर एक एकसिडेंट होता हुआ दिखा विकास चौक गया वो नीचे दौड लगाने के लिए जैसे ही मुड़ा तो उसके पीछे सफेद कुर्ते में एक भूड़ा आदमी खड़ा था उस आदमी की लंबी सी सफेद दाड़ी थी और मुपर धेर सारी जुर्यां थी विकास उस आदमी को देखकर खपरा गया था क्योंकि वो आदमी सिर्फ हाईवे की ओर देखकर मुस्कुरा रहा था फिर अचानक से उसने विकास को देखा और उसने हसना बंद कर दिया वो आदमी जैसे ही विकास की ओर बढ़ा विकास डर कर अपने रूम में आ गया रूम में आकर जब उसने अपने रूम की खिड़की से उस आईवे पर देखा तो वहाँ कोई आक्सेडेंट नहीं हुआ था अगले दिन तीनों फैक्टरी की साइट देखने के लिए निकले लेकिन गाड़ी शुरू होकर थोड़ा आगे ही भड़ी थी कि अचानक बंद पड़ गई दोस्तों, खोनी मंडे की थ्रिलिंग स्टोरीज के साथ-साथ इंजॉय करो साउथ आफ्रिका की थ्रिलिंग T20 क्रिकेट लीग ऐसे 20 जो आप जियो सिनिमा पर देख सकते हो एक्तम फ्री जाब डुपलेसी, बटलर, मिलर, क्लासं, स्टोइनिस जैसे बिग हिटर्स इस लीग में खेल रहे हैं और अब इस लीग के कॉलिफायर्स और फाइनल होने वाले हैं तो जल्दी से ट्यून इन करो जियो सिनिमा और देखो ऐसे 20 लीग लिंक, डिस्क्रिप्शिन और पिंट कॉमेंट में साइट जाने के लिए कोई बस या सवारी भी नहीं थी तो उन तीनों ने रिसेप्शनिस्ट के कहने पर शेहर से एक मेकानिक को बुलाया तीन घंटे बाद जब मेकानिक आया तो उसने थोड़ी देर तक गाड़ी को देखने के बाद कहा कि गाड़ी को वरक्शॉप ले जाना होगा वो तीनों मेकानिक के साथ ही टो करने वाली गाड़ी में चले गए और साइट पर उतर गए साइट देखते देखते शाम हो गई थी उनको मिकैनिक का कॉल आया कि उनकी गाड़ी पूरी तरह से बिगड़ चुकी है और वो कब तक बनेगी कहा नहीं जा सकता अब उन्होंने वापस जाने के लिए एक ट्रक वाले से बात की और उस ट्रक वाले को होटल पर खाना खिलाने का लालज दिया लेकिन जब उन्होंने उस ट्रक वाले के सामने होटल सोलफुल का नाम लिया तब वो ट्रक वाला बेहद घबरा गया उस ट्रक वाले ने उन्हें बताया कि होटल सोलफुल में भूतों का बसे रहा है उसने कहा कि होटल सोलफुल एक कबरिस्तान पर बनाया गया था एक नहीं बलकि 100 से वी जादा भूत वहां रहते हैं और इसलिए वहां कोई भी नहीं जाता पियूश और विकास के साथ हुए हाथसों ने उन्हें सोचने पर मजबूर तो किया पर अमित भूत प्रेत और सूपर नाचरल चीजों में नहीं मानता था उसने ये बात रफा दफा कर दी और ट्रक ड्राइवर से कहा कि वो उन्हें होटल से थोड़ा दूर ही उतार दे बहुत मनाने के बाद वो ट्रक वाला मान गया और वो तीनों जैसे तैसे होटल पहुँचे देर रात हो चुकी थी और तीनों कमरे में अराम कर रहे थे अमित भी लेटे लेटे अपने फोन से खीची फोटोस देख रहा था लेकिन अचानक वो उठकर बैठ गया ऐसा लग रहा था जैसे उसके होश ही उड़ गए हो उसकी तस्वीरों में उनके ही कमरे में कई सारे बच्चे दिखाई दे रहे थे वो बच्चे शायद जो उस होटल में बसे भूत थे अमित के हाथ पाऊं ठंडे पड़ गए उसने प्यूश और विकास को जब फोटोस के बारे में बताया तो वो तीनों बहुत घबरा गए वो उस होटल के रिसेप्शनिस्ट को ढूंडते हुए नीचे आए लेकिन रिसेप्शनिस्ट का नामों निशान ही नहीं था वहाँ उन्हें वो भूड़े चाचा बैठे हुए मिले उन्होंने ये सब उन भूड़े चाचा को बताया तो उस भूड़े चाचा ने हसते हुए कहा कि जब वो होटल के अंदर आये थे तो चार आत्माएं तो उनकी गाड़ी के उपर ही बैठी हुई थी उन्होंने बताया कि होटल सोलफुल में पिशले 18 सालों से भूतों कसाया था जब से ये होटल बना था तब से यहां के भूत होटल में आने वाले लोगों को जिन्दा वापिस नहीं जाने देते किसी के एक्सिदेंट्स करवा देते हैं तो किसी को आत्माहत्या करने पर मजबूर कर देते हैं फिर होटल की बालकनी के ओर इशारा करके उन्होंने बताया कि वहाँ देखो वो सफेद कुर्ते में एक भूड़ा आदमी खड़ा है उस आदमी ने यहाँ होटल बनाने से मना किया था क्योंकि यह जगा कबरिस्तान की थी लेकिन कुछ महीनों बाद होटल के सामने वाली होटल में रहने वाले उन बच्चों की आतमाओं को वो गाड़ी पसंद आ गई थी और शायद इसलिए वो तीनों अब तक जिन्दा भी थे उस भूड़े वाच्मैन ने उनसे अपनी जान बचा कर वहाँ से निकल जाने को कहा यह सब बाते सुनकर उन तीनों के पसीने छू वो तीनों उसे धक्का मार के वहाँ से तेजी से भागे। हाइवे पर आकर वो लोग आगे जा रही गाड़ियों से लिफ्ट मांगने लगे। लेकिन कोई गाड़ी रुकने का नाम ही नहीं ले रही थी। तभी वो रिसेप्शनिस्ट उनके पास आया और हाफते हुए उन तीनों को उसके गले में पासी के फंदे का निशान दिखाई दिया। उन तीनों के पैरो तले जमीन के सक गई। वो समझ गए कि शायद यहां सब ही मर चुके हैं और कोई भी जिन्दा नहीं है। तीनों डर के मारे हाइवे के रास्ते पर भागने लगे। भागते भागते जब कुछ दूर तक पहुच गए तो उन्होंने पीछे पलट कर देखा हवा में कई सारे भूत उस होटल के चक्कर लगा रहे थे। और रोड पर खड़े वो वाच्मैन और रेसेप्शनिस्ट उन्हें देखकर अजीब तरीके से मुस्कुरा रहे थे। चीतरी गाउं के ब अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो हमारा चैनल खूनी मंडे सब्सक्राइब करना बिलकुल मत भूलना